नमस्कार दोस्तों तो यहाँ पर आप देख रहे हैं All New KTM Duke 200 का नया मॉडल और यहाँ पर ये नया कलर इस बाइक का भी हाल ही में लॉन्च हुआ है और कलर का नाम है Dark Galvano और यहाँ पर इसके अलावा ये जो बाइक है यहाँ पर एक और कलर में लॉन्च हुई है, जिस कलर का नाम है इलेक्ट्रॉनिक ऑरेंज। तो यहाँ पर दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको Dark Galvano कलर का यहाँ पर Detail Review देने वाला हूँ और आज की वीडियो में मैं आपको काफी सारी जानकारी इस बाइक की शेयर करूंगा, जैसे कि इस बाइक का भी क्या प्राइस चल रहा है, क्या क्या नए फीचर इस बाइक के अंदर आए हैं, कैसी बाइक की लुक्स है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इस बाइक को इस साल लोन पर लेने का सोच रहे हो ना, तो आप कितने कम से कम Downpayment इस बाइक के लिए कर सकते हो और फिर वो Downpayment करने के बाद आपको कितनी हर महीने की EMI इस बाइक की भरनी पड़ेगी। तो ना ये सारी जानकारी मैं आपको आज की वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो गाइस आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा बढ़िया होने वाली है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये खड़ी है हमारे सामने All New KTM Duke 200 और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के एक्स शोरूम प्राइस के बारे में। तो ना इस साल इस बाइक का जो प्राइस है वो थोड़ा सा यहाँ पर इंक्रीज हो चुका है। तो अभी इस बाइक का जो एक्स शोरूम प्राइस है वो दोस्तों चल रहा है one lakh ninety eight thousand three seventeen rupees. और बात करते हैं इस बाइक के ऑन रोड प्राइस के बारे में, तो ये वाली बाइक आपको two lakh thirty three thousand के आसपास की ये वाली बाइक आपको फिलहाल अभी ऑन रोड पड़ जाती है। इसके अलावा गाइस अगर बात की जाए बाइक की डिटेल लुक्स के बारे में, तो यहाँ पर जो बाइक की लुक्स है वो यहाँ पर काफी शानदार दिखती है Dark Galvano कलर में। तो बात करते हैं बाइक की फ्रंट लुक के बारे में, तो हमें कुछ ऐसा यहाँ पर बाइक का फ्रंट लुक देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको टॉप पे देखने को मिलेंगे इस बाइक के रियर व्यू मिरर, जिनका डिजाइन हमें गाइस कुछ ऐसा यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बाकी अगर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं बाइक के इंडिकेटर्स। इसके अलावा यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलती है बाइक की नंबर प्लेट की माउंटिंग। और बात करते हैं इस बाइक के हेडलाइट के डिजाइन के बारे में, तो गाइस यहाँ पर कुछ ऐसा बाइक का हेडलाइट का डिजाइन है। तो यहाँ पर आपको टॉप पे देखने को मिलती है इस बाइक की डीआरएल लाइट और यहाँ पर जो बाइक की हेडलाइट है उसमें आपको हनीकॉम्ब डिजाइन आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा जो बाइक का हेडलाइट का थ्रो है वो भी यहाँ पर काफी बढ़िया। बाकी गाइस अगर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको ड्यूल टोन शेड में इस बाइक का फ्रंट मडगार्ड देखने को मिलता है, जो कि दोस्तों आधा मैट ब्लैक में और आधा यहाँ पर ग्लॉसी ऑरेंज में दिया गया है। इसके अलावा आपको यहाँ पर फ्रंट शॉकर पे एक रिफ्लेक्टर आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पर बात करते हैं बाइक की साइड प्रोफाइल के बारे में, तो गाइस कुछ ऐसी यहाँ पर काफी सुंदर इस बाइक की साइड प्रोफाइल दी गई है। तो यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक की श्राउड पे बड़ा सा KTM 200 की आपको बैजिंग देखने को मिलती है। इसके अलावा गाइस अगर थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको अगेन KTM की बैजिंग दी गई है। इसके अलावा कुछ ऐसे आपको लेग गार्ड इस बाइक में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इस डिजाइन के आपको इंजन क्रॉल आपको देखने को मिलता है। बाकी जो इस बाइक का फ्रेम है ना वो यहाँ पर आधा दिया गया है ब्लैक कलर में और यहाँ पर आधा यहाँ पर इस बाइक का जो फ्रेम है वो ऑरेंज कलर में दिया गया है। तो ना इस चीज़ की वजह से जो बाइक का लुक है वो दोस्तों यहाँ पर काफ़ी बढ़िया मेरे को यार लग रहा है। बाकी आपको बाइक का यहाँ पर ओवरऑल लुक कैसा लगा प्लीज़ हमें comment करके शेयर कीजिएगा। बाकी अगर बात करते हैं बाइक के फुट पैक्स के बारे में तो यहाँ पर काफ़ी हाई क्वालिटी के रबर के फुट पैक्स आपको इस बाइक में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा बात करते हैं बाइक के फ्यूल टैंक के डिज़ाइन के बारे में तो गाइस कुछ ऐसा यहाँ पर बाइक का फ्यूल टैंक का डिज़ाइन है जो कि यहाँ पर मैट ब्लैक में दिया गया है। तो यहाँ पर आपको 13.4 लीटर का फ्यूल टैंक इस बाइक में ऑफ़र किया हुआ है और यहाँ पर दोस्तों आपको मेटल का फ्यूल टैंक की कैप आपको बाइक में देखने को मिलती है, जिसके ऊपर आपको ई की बैजिंग यहाँ पर की गई है और यहाँ पर जो बाइक का की स्लोट है वो यहाँ पर दिया गया है टॉप पे। और बात करते हैं बाइक की सीट के बारे में तो ना यहाँ पर आपको स्प्लिट सीट इस बाइक में ऑफ़र की हुई है, जिनकी क्वालिटी मेरे को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बढ़िया लगी और यहाँ पर जो सीट की कुशनिंग है वो भी यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है। बाकी अगर हम रेयर में चेकआउट करते हैं ना तो यहाँ पर आपको रेयर में ड्यूक की बैजिंग आपको देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर बात करते हैं बाइक के ग्रैब हैंडल के बारे में तो यहाँ पर आपको काफ़ी स्टाइलिश ब्लैक कलर में बाइक के बाइक में आपको ग्रैब हैंडल देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर थोड़ा सा नीचे आए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी बाइक की टेल लाइट। टेल लाइट के नीचे आपको देखने को मिल जाते हैं इस बाइक के एलईडी इंडिकेटर और यहाँ पर इंडिकेटर के नीचे आपको देखने को मिलती है बाइक की नंबर प्लेट की माउंटिंग और यहाँ पर नंबर प्लेट के नीचे आपको देखने को मिलता है एक रिफ्लेक्टर और यहाँ पर आपको कुछ इस डिज़ाइन का इस बाइक का रेयर हगर देखने को मिलता है। बाकी दोस्तों आपको इस बाइक का ओवरऑल लुक यहाँ पर कैसा लगा तो ये आप हमें प्लीज़ comment करके शेयर कीजिएगा। और यहाँ पर इस बाइक के इंजन के बारे में अगर बात की जाए ना तो यहाँ पर इस बाइक में ऑफ़र किया हुआ है 199.5 सीसी single cylinder four stroke liquid cooled engine और ये इंजन प्रोड्यूस करता है 25 पीएस की मैक्सिमम पावर और आपको इस बाइक से 19.3 न्यूटन मीटर के आसपास का मैक्सिमम टॉर्क आपको देखने को मिलेगा। बाकी इस बाइक में दिया हुआ है सिक्स स्पीड गियर बॉक्स और बात करते हैं बाइक से मिलने वाली माइलेज की तो ना आप इस बाइक से 30 से लेकर 35 किलोमीटर पर लीटर के जो माइलेज है वो आप इस बाइक से आसानी से अचीव कर सकते हो। और बात करते हैं बाइक की टॉप स्पीड के बारे में तो ना इस बाइक की 140 से लेकर 145 किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड है। बाकी अगर बात करते हैं बाइक के फ्रेम के बारे में तो इस बाइक का जो फ्रेम है ना, वो यहाँ पर स्प्लिट ट्रालिस फ्रेम डिज़ाइन के ऊपर बेस्ड है। इसके अलावा इस बाइक के सस्पेंशन के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपको बाइक के ना फ्रंट में डब्ल्यू एपेक्स के यूएसडी फॉक्स सस्पेंशन आपको देखने को मिलते हैं और यहाँ पर आपको इस बाइक के रियर में ten step adjustable monoshock suspension आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर बात करते हैं बाइक के फ्रंट ब्रेक्स के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में ऑफ़र की गई है 300 हंड्रेड mm की फ्रंट में डिस्क ब्रेक और आपको बाइक के रियर में 230 mm की यहाँ पर आपको रियर में डिस्क ब्रेक ऑफ़र की गई है। बाकी as a safety point of view आपको इस बाइक में ड्यूल चैनल एबीएस यहाँ पर ऑफ़र किया हुआ है और यहाँ पर सुपर मोटो एबीएस मोड में इस बाइक के अंदर आ जाता है, जिसको आप अपने कंसोल से यहाँ पर ऑन ऑफ़ कर सकते हैं। बाकी अगर बात करते हैं टायर प्रोफ़ाइल के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में देखने को मिल जाता है 110 mm सेक्शन का टायर और आपको इस बाइक के रियर में 150 mm सेक्शन का आपको टायर देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों कुछ इस तरह का इस बाइक का लोएस का डिज़ाइन है। बाकी आपको बाइक के फ्रंट और रियर में 17 इंचेस के व्हील आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर बात करते हैं बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में तो यहाँ पर 155 mm की इस बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस है। और बात करते हैं बाइक की सीट हाइट के बारे में तो ना इस बाइक की 822 mm की सीट हाइट है। इसके अलावा इस बाइक के कर्व वेट के बारे में अगर बात करें ना तो यहाँ पर 159 केजी का इस बाइक का कर्व वेट है।
इसके अलावा बात करते हैं इस बाइक की कीज के बारे में तो गाइस यहाँ पर काफ़ी स्टाइलिश आपको कीज बाइक में देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आपको इस बाइक की कीज पे ना केटीएम की बैजिंग आपको देखने को मिल जाती है। तो यार चलिए की को करते हैं इंसर्ट और चेकआउट करते हैं बाइक का कंसोल। तो यहाँ पर आपको छोटा सा आपको डिजिटल कंसोल आपको देखने को मिलता है, जिसका दोस्तों जो इंटरफेस है वो यहाँ पर कुछ इस तरह का है। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी जानकारी आपको इस कंसोल के अंदर शो हो जाती है, like speed, RPM, real time mileage और दोस्तों काफ़ी सारी जानकारी आपको यहाँ पर शो हो जाती है। और बात करते हैं इस बाइक के हैंडल बार के स्विचेस के बारे में, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पास स्विच, उसके ऊपर आपको देखने को मिलेगा हेडलाइट के लोअर हाई बीम का स्विच, उसके नीचे पर आ जाएगा लेफ़्ट राइट इंडिकेटर का स्विच और यहाँ पर आपको सबसे नीचे इस बाइक का हॉर्न का स्विच आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको ना कुछ इस तरह का सिल्वर कलर का आपको हैंडल बार इस बाइक में देखने को मिलेगा। और बात करते हैं राइट हैंड साइड का हैंडल बार के बारे में, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इंजन किल स्विच और यहाँ पर नीचे आपको इंजन स्टार्ट का बटन आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा बात करते हैं बाइक के हैंडल बार के ग्रिप की क्वालिटी के बारे में, तो यहाँ पर गाइस काफ़ी बढ़िया हैंडल बार की ग्रिप आपको इस बाइक के देखने को मिलती है और जितने भी स्विच गियर इस बाइक में दिए गए हैं ना उनकी भी क्वालिटी मेरे को यहाँ पर काफ़ी बढ़िया लगी। बाकी दोस्तों आपको बाइक यहाँ पर कैसी लग रही है तो ना ये तो आप हमें ज़रूर से ज़रूर comment करके शेयर कीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको इस साल ये वाली बाइक लेनी है लोन पर तो ना आप कम से कम इस बाइक के लिए कर सकते हो चालीस हज़ार की Downpayment और यहाँ पर जो आपके हर महीने की EMI है वो दोस्तों बनेगी छह हज़ार नौ सौ रुपए के आसपास और आपकी जो EMI है वो आपको दोस्तों बनेगी तीन साल के आसपास के और यहाँ पर जो आपको रेट ऑफ़ इंटरेस्ट है वो लगेगा दोस्तों टेन परसेंट के आसपास। बाकी अगर आप चाहते हैं कि आपका जो लोन है वो इस बाइक के लिए इजीली अप्रूव हो जाए तो आपको जो हर महीने की सैलरी है वो दोस्तों यहाँ पर होनी चाहिए पंद्रह से बीस हज़ार रुपए के बीच में और यहाँ पर जो आपका सिबिल स्कोर है वो भी दोस्तों यहाँ पर काफ़ी बढ़िया होना चाहिए। अगर आपके पास ये सब है ना तो आपका इस बाइक के लिए जो लोन है वो काफ़ी इजीली यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। बाकी आप में से कौन कौन इस साल इस बाइक को परचेज करा है तो ये आप हमें प्लीज़ comment करके शेयर कीजिएगा। और गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल Gaadi Start को सब्सक्राइब कर देना। तो यार चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।